हेलो फ्रेंड्स, DRISHTI में आपका स्वागत है और मैं हूं आनंद। दोस्तों, इस वीडियो में दरअसल हम चौसठवीं बीपीएससी में अर्थव्यवस्था खंड में आए प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, चर्चा में प्रश्नों के साथ साथ जो विकल्प हैं उन पे भी चर्चा करेंगे, ताकि उन विकल्पों से जो नए प्रश्न बनेंगे उनको भी आप अपने नए प्रश्नों में के रूप में देखें और आने वाले वर्षों की परीक्षा में आप और अच्छे से उसका उत्तर दे सकें। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सत्र। और पहला प्रश्न हमारा है कि निम्न में से किसके तहत मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने 6 जनवरी 2018 को बेगूसराय और खगड़िया जनपदों में कुल साढ़े सात सौ से अधिक विकास योजनाओं का शुभारंभ किया? दोस्तों आप देखिए यहाँ पर दरअसल क्या था, वर्ष 2018 को 500 करोड़ से अधिक की लागत से खगड़िया के गौछरी गांव से मुख्यमंत्री ने दरअसल विकास समीक्षा यात्रा की शुरुआत की। ग्रामीण विकास को लेकर और संपूर्ण राज्य के विकास को लेकर साढ़े सात सौ से अधिक परियोजनाओं का शुभारंभ किया, जिसकी लागत 500 करोड़ से अधिक थी। तो इस प्रश्न का उत्तर हमारा दोस्तों क्या होगा? विकास समीक्षा यात्रा, जो आपको समाचार पत्रों में आसानी से भी मिल गया होगा। दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि बिहार का आर्थिक सर्वेक्षण पहली बार किस वित्तीय वर्ष के लिए प्रकाशित किया गया? दोस्तों यहां देखें आप, किसी भी साल जब बजट आता है तो बजट आगामी वित्तीय वर्ष की बात करता है, जबकि आर्थिक सर्वेक्षण चालू या पिछले वित्तीय वर्षों के आर्थिक मामलों पर एक निगाह, एक निगरानी, एक रिपोर्ट बना के संसद या विधानसभा को प्रस्तुत करता है। बिहार के लिए दरअसल पहली बार आर्थिक समीक्षा वर्ष 2006 और 7 में प्रकाशित किया गया। तो ये हमारा उत्तर रहेगा। दोस्तों यहां पर एक प्रश्न पहले भी आ चुका है कि जेंडर बजट पहली बार कब रखा गया? दोस्तों भारत में लैंगिक बजट पहली बार केंद्र की अगर बात करें हम 2005-6 में जो जेंडर बजट है उसको प्रस्तुत किया गया। तो ऐसे कुछ प्रश्न आते हैं जहां पर कुछ नए नवाचारी या कुछ नवाचार होते हैं। जब मान लीजिए आर्थिक सर्वेक्षण कब आया, बजट में परिवर्तन कब आया, तो वो वर्ष हमें याद रखने होंगे। इस प्रश्न का उत्तर है 2006-7। यदि प्रश्न आ जाए कि भारत के बजट में जेंडर बजट, उस बजट में महिलाओं के लिए विशेष प्रावधान किए जाते हैं ताकि लैंगिक समानता आ सके, तो भारतीय केंद्र के बजट में जेंडर बजट पहली बार 2005 और 6 में शुरू किया गया। तो इसका उत्तर दोस्तों रहेगा दो का बी। अगले प्रश्न की बात करते हैं, इसमें से कौन नीति आयोग का सीईओ है? इसमें से कौन नीति आयोग का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है? कौन मुख्य कार्यकारी अधिकारी है? दोस्तों आप देखिए, वर्तमान में नीति आयोग जो एक प्रकार का थिंक टैंक है, वो केंद्र और राज्यों को अपने नियोजन में मदद करता है, सहायता करता है। उसके सीईओ हैं श्री अमिताभ कांत जी। दोस्तों, ये भी प्रश्न जो है वो समाचार पत्रों से आपको आसानी से मिल जाएगा कि ये व्यक्ति किस पद पर है। अगर आप देखें इसमें अन्य जो प्रश्न आ सकते हैं कि नीति आयोग कब आया अस्तित्व में, तो 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई। अध्यक्ष कौन होते हैं इसके? भारत के प्रधानमंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। इस प्रकार के कुछ प्रश्न आपको यहां मिल सकते हैं कि इसके इनमें से कौन से नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य हैं। दोस्तों, वर्तमान में वीके सारस्वत, वीके पॉल और श्री रमेश चंद्र नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य हैं। तो यहां भी आप एक प्रश्न याद रखें कि इनमें से कौन से नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य हैं। तो आप देखें वर्तमान में वीके सारस्वत जी, वीके पॉल जी और श्री रमेश चंद्र नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य हैं। और जो हमारा प्रश्न है उसका उत्तर रहेगा श्री अमिताभ कांत। दोस्तों, अगला प्रश्न है कि 12वीं पंचवर्षीय योजना के दौरान कृषि और सहायक क्षेत्र के लिए इनमें से कौन सा औसत वार्षिक विकास दर का लक्ष्य रखा गया? दोस्तों, आप देखिए कि 2012 से 2017 की जो अवधि है इसमें भारत ने 12वीं पंचवर्षीय योजना का संकल्प लिया था, जिसको हम ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान कहते हैं। इस योजना की अवधि में भारतीय भारतीय कृषि के लिए जो लक्ष्य रखा गया था कि भारत को कम से कम, भारतीय कृषि को कम से कम चार परसेंट से उसकी वृद्धि होनी चाहिए, तो यहां पर हमारा उत्तर है चार प्रतिशत। दोस्तों, वर्ष 2020-21 की अगर बात करूं मैं, तो भारतीय कृषि की जो ग्रोथ रेट थी वो थी तीन दशमलव चार प्रतिशत। ये भारत की बात कर रहा हूं मैं। इसी वर्ष अगर बिहार की हम बात करें तो बिहार की कृषि में जो दर थी वो थी तीन दशमलव छह प्रतिशत। तो बिहार की कृषि की दर भारत के सामान्य दर से अधिक आंकी गई है इस वर्ष में, और ये लक्ष्य था हमारा बारहवीं पंचवर्षीय योजना के लिए। तो यहां का उत्तर हमारा रहेगा चौथे, फोर्थ का सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत के नीति आयोग का पूरा स्वरूप क्या है? दोस्तों, हमने देखा कि नीति आयोग योजना आयोग के स्थान पे आया था। 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया। इसके स्थान पर 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग का गठन किया गया। दोस्तों क्या है NITI Aayog? National Institute for Transforming India, राष्ट्र के ट्रांसफॉर्मेशन के लिए देखिए आप, तो National Institution for Transforming India, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान, दरअसल क्या है ये, इसका पूरा नाम है जो आपको इसका उत्तर देगा बी। तो याद रखें जो नीति आयोग है, हमने बाकी बात भी की अभी, कब बना, ये एक तरह का थिंक, थिंक टैंक है। भारत के प्रधानमंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। इसके अलावा चार अधिक से अधिक, अधिकतम चार पूर्णकालिक मेंबर्स जो वर्तमान में अभी तीन हैं, और अधिकतम दो अंशकालिक मेंबर होते हैं जो अलग-अलग संस्थाओं से बुलाए जाते हैं जब कोई चर्चा उस विषय की होती है जिसके वो एक्सपर्ट हों। दोस्तों यहां पर हमारा उत्तर रहेगा बी, राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान, जिसको हम नीति आयोग कहते हैं। तो फिफ्थ का उत्तर रहेगा दोस्तों बी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा मनरेगा का उद्देश्य है? दोस्तों ग्रामीण रोजगार गारंटी के रूप में जो नरेगा है, जिसको हम महात्मा गांधी नरेगा या मनरेगा कहते हैं, उसका उद्देश्य क्या है? जब हम रोजगार देते हैं, उससे, उस रोजगार से, उन श्रमिकों से गांवों में अलग-अलग प्रकार की परिसंपत्तियां बनती हैं, तालाब बनते हैं, जल संचय की व्यवस्था होती है। तो पहला कथन सही है कि परिसंपत्ति का निर्माण करता है, सूक्ष्म सिंचाई को प्रोत्साहित करता है, जल प्रबंधन होता है, ग्रामीण आय को बढ़ावा भी मिलता है। तो प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से नरेगा दरअसल ग्रामीण आय को बढ़ावा देता है, ग्रामीण क्षेत्रों में और देश भर में परिसंपत्ति का निर्माण करता है। इसका मतलब ये हुआ कि इसके उद्देश्य एक से अधिक हैं, तो इसका उत्तर क्या होगा? ई, कि इनमें से एक से अधिक उत्तर होने पर हमारा सही उत्तर होगा ई कथन उपयुक्त में से एक से एक अधिक हमारा उत्तर है, तो इसका उत्तर दोस्तों ई है। अगले प्रश्न पे आते हैं, इनमें से किसने गरीबी निवारण के प्रभावपूर्ण अस्त्र के रूप में स्वयं सहायता समूह के विचार को दिया? दोस्तों आप देखें, सेल्फ हेल्प ग्रुप, कुछ 15 से 20 समकक्ष समकालीन महिलाओं ने मिलकर, जिनकी आर्थिक स्थिति सामान्य है, बराबर सी है, उन्होंने एक गुट बनाया, एक ग्रुप बनाया और मिलकर कार्य शुरू किया ताकि आर्थिक और सामाजिक स्थिति उनकी मजबूत हो। उसे कहा गया है स्वयं सहायता समूह। इसे हम शॉर्ट में कहते हैं एसएचजी, सेल्फ हेल्प ग्रुप।
इससे जो महिलाएं अभी तक आर्थिक रूप से वंचित हैं उनमें उनके सशक्तिकरण का रास्ता खुलता है, जिसका कंसेप्ट पहली बार बांग्लादेश के मोहम्मद यूनुस को ने दिया था। दोस्तों, मोहम्मद यूनुस ने ना केवल इसका कंसेप्ट दिया बल्कि उन्होंने बांग्लादेश में ग्रामीण बैंक की स्थापना भी की कि इन महिलाओं के समूह को या इस स्वयं सहायता समूह को बैंकों से लोन मिले। तो इसके लिए उन्होंने ग्रामीण बैंक की स्थापना की और 2006 में इनको दरअसल शांति पुरस्कार या नोबेल शांति पुरस्कार दिया गया। तो नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। तो यहां पर उस उत्तर हमारा है मोहम्मद यूनुस। इन्होंने इसकी स्थापना की। मान लीजिए प्रश्न आ जाए कि ग्रामीण बैंक की अवधारणा किसने दी, तो उसका उत्तर भी क्या होगा? मोहम्मद यूनुस होगा। और इनको जैसा मैंने कहा कि नोबेल पुरस्कार दिया गया इन कार्यों के लिए, क्योंकि इन्होंने ऐसे अस्त्र की बात की जिससे गरीबों के जो जीवन का स्तर है उसको बेहतर किया जा सकता था। तो यहाँ पे उत्तर हमारा रहेगा मोहम्मद यूनुस। अगला प्रश्न है, सरकार की नीति मेक इन इंडिया का उद्देश्य क्या है? दोस्तों आप देखिए, भारत में विनिर्माण हो इसके लिए 2014 में मेक इन इंडिया की शुरुआत की गई। निर्माण तब होगा जब नौकरशाही के ढीलेपन को दूर किया जाएगा। लाल फीताशाही का मतलब होता है सरकारी कार्यों में विलंब। आपने सरकारी फाइलों में लाल पट्टी देखी होगी, उसको बोलते हैं लाल फीताशाही। तो सरकारी जो ढीलापन है, जो विलंब है, उसको बोलते हैं लाल फीताशाही। तो लाल फीताशाही हटेगी, नौकरशाही का ढीलापन हटेगा, विनिर्माण की लागत कम होगी, उत्पाद प्रतियोगी प्रतिस्पर्धी होगी, तभी तो भारत में विनिर्माण होगा। और इसीलिए दरअसल इनमें से एक से अधिक विकल्प हमारे सही हैं, तो सही उत्तर हमारा होगा ई, जिसमें लिखा गया है कि एक से अधिक विकल्प हमारे सही हैं। तो विनिर्माण तब होगा जब लाल फीताशाही कम होगी, नौकरशाही मजबूत होगी, वो काम को प्रोत्साहन देगी, विलंब कम होगा, उत्पादन हमारी प्रतिस्पर्धी होगा, उसकी लागत कम होगी, तभी तो उत्पादन कर पाएंगे। तो इन कारणों से हमारा उत्तर रहेगा आठवें का ई। दोस्तों इनमें से कौन सा एक औद्योगिक विकास के लिए प्रोत्साहिकी नहीं है? क्वेश्चन है कि इनमें से किससे उद्योग के विकास को प्रोत्साहन नहीं मिलता। आप देखिए, मेक इन इंडिया से उद्योग का विकास को ही प्रत्यक्ष प्रोत्साहन मिलता है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, विश्व बैंक की रिपोर्ट आती है कि देश में, किसी देश में व्यापार करना कितना आसान है, और जितना आसान व्यापार करना होगा उतना ही ज्यादा उद्योग का विकास भी होगा। इसका मतलब यह भी उद्योग के विकास में एक प्रोत्साहन है। स्टार्टअप इंडिया देश में नवाचार, देश में स्टार्टअप को प्रोत्साहन करेगा, जिससे उद्योगों को प्रोत्साहन मिलेगा। इसका मतलब यह भी एक प्रोत्साहिकी है।
इसी प्रकार से देश में डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, डिजिटल पेमेंट्स अगर होते हैं, डिजिटल सिस्टम्स होते हैं, तो देश के उत्पाद, देश के उद्योग को प्रोत्साहन मिलेगा। इसका मतलब ये चारों औद्योगिक विकास के लिए प्रोत्साहन देने वाले क्षेत्र हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई प्रोत्साहकी नहीं है तो इनमें से कोई नहीं है, मतलब हमारा उत्तर क्या होगा? ई, कि सारे ही क्या हैं, चारों ही उद्योग के लिए प्रोत्साहन देते हैं। आप देखिए, अगर आप इनको देखेंगे, ए और बी तो बिल्कुल प्रत्यक्ष प्रोत्साहिकी हैं, इसका मतलब ये हुआ कि ए और बी तो बाय डिफॉल्ट हैं, इसका मतलब क्या हो गया, आंसर हमारा ई होगा। और अदरवाइज देखें आप तो ये दोनों भी अपने स्तर पे उद्योगों को प्रोत्साहन देते हैं, भुगतान को बेहतर करते हैं और सेवा से भी उद्योगों को सहायता मिलती है। तो यहां पर दोस्तों उत्तर हमारा क्या होगा, नौवे का ई। अगले प्रश्न पे आते हैं, इनमें से कौन सा संघीय बजट 2017-18 के अभीष्ट उद्योग उद्देश्यों में सम्मिलित नहीं था? दोस्तों आप देखिए, इसका मतलब ये कि विशिष्ट जो उद्देश्य है वो कौन से नहीं थे। बजट में भारत को रूपांतरित करने का उद्देश्य बिल्कुल था, ट्रांसफॉर्म करने का उद्देश्य था कि भारत को बिल्कुल ट्रांसफॉर्म कर देंगे, चाहे पेमेंट हो या उद्योग हो। भारत को स्वच्छ करने का उद्देश्य बजट में था, भारत को ऊर्जावान बनाने का उद्देश्य उसमें लिखा हुआ था, किंतु उस बजट में शिक्षित, तो दोस्तों ऐसा है कि शिक्षित करना उद्देश्य रहता है, इसमें कोई डाउट नहीं है, किंतु उस बजट के प्रमुख उद्देश्यों में जब हम किसी टाइटल की बात करते हैं, किसी बजट की अगर हम बात करें, हर बजट एक टाइटल लेके आता है कि इस साल का बजट का मुख्य उद्देश्य क्या है। तो 2017-18 के बजट के मुख्य उद्देश्यों में यह उद्देश्य था कि भारत का ट्रांसफॉर्मेशन होगा, भारत साफ होगा और भारत क्या होगा, एनर्जेटिक बनेगा, एनर्जाइज करेंगे, उसको ऊर्जावान बनाएंगे। तो हालांकि सभी उद्देश्य हर बजट के होते हैं, किंतु एक वर्ष के बजट में जब अभीष्ट उद्देश्य की बात करते हैं तो एक विशिष्ट उद्देश्य की बात करते हैं जो उस साल के बजट को परिभाषित करता है। इसलिए यहां पर जो हमारा उत्तर दोस्तों है सी। तो भारत को शिक्षित बना करना वैसे उद्देश्य हमेशा रहता है, किंतु 17-18 के बजट के अभीष्ट उद्देश्यों में इसका नाम शामिल नहीं था, इसीलिए हमारा उत्तर क्या होगा, भारत को शिक्षित करना। दोस्तों इसका उत्तर होगा दसवें का सी। अगले प्रश्न की बात करते हैं, सितंबर 2018 में प्रारंभ की गई भारत की किस योजना को विश्व की सबसे बड़ी बीमा योजना माना जा रहा है? दोस्तों भारत में वैसे ही क्या है, इतनी जनसंख्या है तो आप योजना कोई भी लेंगे तो विश्व की सबसे बड़ी योजना में अपने आप आ जाएगा वो। आप देखिए भारत में खाद्य सुरक्षा, तो भारत की खाद्य सुरक्षा की व्यवस्था विश्व की सबसे बड़ी व्यवस्था है। वैसे ही प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना देश के 10 करोड़ परिवार या मान लीजिए आप 50 करोड़ व्यक्तियों के लिए 5 लाख रुपए तक के जी, जीवन स्वास्थ्य बीमा का जो कवर है, तो स्वास्थ्य बीमा के लिए 5 लाख रुपए का एक कवर प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत 10 करोड़ परिवारों को दिया जा रहा है, जिस योजना को देश की, विश्व की सबसे बड़ी बीमा योजना का दर्जा दोस्तों प्राप्त है। इसीलिए यहाँ का उत्तर क्या होगा हमारा? ए। इसके अलावा जैसे मैंने कहा आपसे कि खाद्य सुरक्षा में भी हमारी योजना खाद्य सुरक्षा की सबसे बड़ी है, जब भारत की सरकार 90 करोड़ लोगों को रियायती दरों पर खाद्यान्न उपलब्ध करा रही है, वो भी हमारी क्या है, सबसे बड़ी खाद्य सुरक्षा योजना है। इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ग्यारहवें का ए, जहां पर 10 करोड़ परिवार या भारत सरकार की सभी योजनाएं मानती हैं कि एक परिवार में 5 लोग होते हैं, इसलिए 10 करोड़ या फिर 50 करोड़ लोगों के लिए 5 लाख रुपए के स्वास्थ्य बीमा का जो कवर है, उस योजना का नाम है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। तो इसका उत्तर दोस्तों रहेगा ए। दोस्तों अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सा नाफ्ता में शामिल नहीं है। आप देखिए, नाफ्ता का मतलब है North America free trade agreement. उत्तरी अमेरिका के मुक्त व्यापार समझौते में इसमें से कौन सा शामिल नहीं है। अगर आप इसको नाम भी देखेंगे तो भी उत्तर करना आसान होगा कि उत्तर अमेरिका में कनाडा है, मैक्सिको है, यूएसए है, ग्रेट ब्रिटेन अमेरिका में नहीं आता, पहली बात तो ये। इसीलिए हमारा उत्तर क्या होगा? ग्रेट ब्रिटेन नाफ्ता में शामिल नहीं है। दोस्तों 1 जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को नाफ्ता लागू किया गया, जिसका उद्देश्य था उत्तरी अमेरिका के जो तीन देश हैं, कनाडा, यूएसए और मैक्सिको के बीच में मुक्त व्यापार समझौता बढ़ाकर परस्पर व्यापार को बढ़ावा देना, उसके लिए नाफ्ता जैसे मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किया गया। तो हमारे इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ग्रेट ब्रिटेन इसका सदस्य नहीं है। अगला प्रश्न, जून 2018 में भारत की एक महत्वाकांक्षी योजना अटल भूजल योजना के लिए विश्व बैंक ने कितनी धनराशि मंजूर की है? दोस्तों आप देखिए, अटल भूजल योजना का उद्देश्य है जो भूमिगत जल है उसका संरक्षण करना। भारत की कृषि पद्धतियों से भूजल का अत्यधिक दोहन हुआ है, जिससे कृषि भविष्य की खतरे में पड़ गई है। विश्व बैंक ने भारत के भूजल के संरक्षण के लिए 6000 करोड़ रुपए की धनराशि मंजूर की है कि इतने राशि का की सहायता ऋण के माध्यम से विश्व बैंक करेगी ताकि भारत में भूजल का संरक्षण हो और इसके माध्यम से जो कृषि है उसको लंबे समय के लिए संपोषणीय बनाया जा सके। इसका उत्तर दोस्तों रहेगा तेरहवें का बी। अगले प्रश्न की बात करते हैं। स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2018 में किस जिले को पहला स्थान प्राप्त हुआ? दोस्तों आप देखिए, हमारे पास जो मंत्रालय है जिसमें स्वच्छता और पेयजल मंत्रालय है, पहली बात तो ये, तो स्वच्छता और पेयजल मंत्रालय के द्वारा अलग-अलग जो हमारे जिले हैं ग्रामीण क्षेत्रों के, उनके स्वच्छता के आधार पर उनको पुरस्कृत किया जाता है। और 2018 में महाराष्ट्र का जिला सतारा सबसे स्वच्छ जिला पाया गया। इसके बाद हरियाणा का रेवाड़ी, इसके बाद तेलंगाना का पेदापल्ली। तो हरियाणा की रेवाड़ी और तेलंगाना का पेडापल्ली, ये हमारे तीन क्रमशः जिले हैं जिनको सबसे स्वच्छ माना गया है स्वच्छ सर्वेक्षण 2018 में। और यहां जो दूसरा प्रश्न बनता वो ये है कि मंत्रालय कौन सा है। दोस्तों एक स्वच्छ सर्वेक्षण शहरी भी होता है, तो आवासीय और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा स्वच्छ सर्वेक्षण शहरी होता है, जबकि स्वच्छता और पेयजल मंत्रालय के द्वारा स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण होता है। यहाँ दो मंत्रालयों में अंतर है, आप उसको याद रखें, जो महत्वपूर्ण है। तो स्वच्छ सर्वेक्षण, स्वच्छ सर्वेक्षण जो ग्रामीण है उसका अलग मंत्रालय है और शहरी का अलग मंत्रालय है। आवासीय और शहरी मामलों के मंत्रालय के द्वारा यह सर्वेक्षण शहरों में होता है और स्वच्छता और पेयजल मंत्रालय मंत्रालय के द्वारा ये दरअसल ग्रामीण क्षेत्रों में होता है। इसमें 18 के लिए महाराष्ट्र का जिला सतारा को पहला पुरस्कार दिया गया, इसीलिए हमारा उत्तर क्या होगा इसमें? सी। तो चौदहवें का उत्तर सी है। बाकी जानकारी हमने देख ली कि कौन देता है और बाकी जिले कौन से हैं। अगला प्रश्न है, 16 मार्च 2018 को उप मुख्यमंत्री श्री सुशील कुमार मोदी ने बिहार के किस नगर में राज्य के प्रथम स्टार्टअप हब का उद्घाटन किया? दोस्तों ऐसा है, पटना के डाक बंगलो चौराहा के पास ही IT tower की स्थापना की गई है, जहां से बिहार में स्टार्टअप हब के रूप में एक विकास किया गया ताकि बिहार में स्टार्टअप्स का जो कल्चर है वो बढ़े। तो इसका उत्तर हमारा क्या है? पटना। और पटना में भी डाक बंगलो चौराहा जो है वहां पर IT hub, IT tower बनाया गया है। एक दूसरा जो आईटी टावर है वो ही पटना जिले के बिहटा क्षेत्र में आएगा और इस प्रकार से बिहार के अलग अलग जिलों में धीरे धीरे आप देखेंगे जो आईटी टावर्स हैं उसके माध्यम से आईटी क्षेत्र की स्थापना होगी और पूरे बिहार में स्टार्टअप्स को प्रोत्साहित करने की योजना बनाई जा रही है। इसका उत्तर दोस्तों रहेगा पटना सी। अगला है, सुलभ इंटरनेशनल ने बिहार के किस नगर में सस्ती दर पर पेयजल उपलब्ध कराने के हेतु सुलभ जल प्रोजेक्ट का शुरू किया है? दोस्तों आप देखिए, यदि आप बाजार में जाकर पेयजल लेते हैं तो 15 से 20 रुपए पर लीटर पे आपको एक लीटर पानी मिलता है। बिहार के दरभंगा जिले में सुलभ इंटरनेशनल ने 20 लाख रुपए का निवेश करके पेयजल उपलब्ध कराने की पेशकश की है, जो विश्व का सबसे सस्ता पेयजल होगा। दरभंगा में 50 पैसे प्रति लीटर की दर से पेयजल, स्वच्छ पेयजल उपलब्ध कराया जाएगा। तो यहां पर हमारा उत्तर है दरभंगा। अतिरिक्त जानकारी यह है कि इस सुलभ जल प्रोजेक्ट से प्रतिदिन 8000 लीटर पानी स्वच्छ होकर निकाला जाएगा और उसकी जो दर होगी प्रति व्यक्ति जो पड़ेगा हमें वो पड़ेगा 50 पैसे प्रति लीटर की दर से हमको जल प्राप्त होगा, जो बाजार में आप देखिए कितना महंगा मिलता है। तो यहां पर दोस्तों इसका उत्तर होगा दरभंगा सी। अगले प्रश्न पे आते हैं। बिहार की मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना के संबंध में कौन सा असत्य है? दोस्तों कन्या उत्थान या बिहार में लैंगिक समानता, बच्चियों की शिक्षा, उनके सशक्तिकरण के लिए मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना को शुरू किया गया है, जिसमें यदि बालिकाएं इंटरमीडिएट ट्वेल्थ पास करती हैं तो पच्चीस हजार रुपए मिलेंगे, ग्रेजुएशन पर पचास हजार मिलेंगे। इस प्रकार से हम देखें जरा हमारे पास क्या विकल्प हैं। योजना का वार्षिक व्यय सात हजार दो सौ इक्कीस करोड़ प्रस्तावित है, बिल्कुल सही बात है, ये कथन बिल्कुल सही है, ट्रू है। शिक्षा, स्वास्थ्य और समाज कल्याण तीन विभागों द्वारा योजना का संचालन किया जाएगा, बिल्कुल सही बात है, शिक्षा भी है, स्वास्थ्य भी और सामाजिक कल्याण है। जन्म से स्नातक तक शिक्षा पूर्ण करने पर प्रत्येक कन्या को साठ हजार, दोस्तों ये गलत है क्योंकि यहां पर साठ नहीं पचास हजार रुपए का आवंटन किया जाएगा प्रत्येक बालिकाओं को यदि वो जन्म से स्नातक तक की शिक्षा पूरी करती है तो। कन्या शिशु के जन्म के समय उसके परिवार को दो हजार, बिल्कुल सही बात है कि कन्या शिशु के जन्म पर दो हजार रुपए उनको दिए जाएंगे और ट्वेल्थ तक की पढ़ाई पूरी करने पर पच्चीस हजार दिए जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों हमारा जो हमारा उत्तर सही है वो है सी, क्योंकि ये कथन गलत है।
तो इस प्रश्न का उत्तर है सी, क्योंकि स्नातक करने पर पचास हजार रुपए की राशि बालिकाओं को दोस्तों दी जाएगी। अगला प्रश्न है कि जूट के उत्पादन की दृष्टि से बिहार का स्थान क्या है? दोस्तों सबसे बड़ा उत्पादक जूट का भारत में पश्चिम बंगाल है, फिर बिहार है, फिर असम है। तो पश्चिम बंगाल के बाद बिहार आता है, फिर असम। तो यहां देखें आप, भारत का बिहार, भारत में बिहार का स्थान क्या हो गया? द्वितीय, पश्चिम बंगाल के बाद। और दोस्तों इसी कारण से आप देखिए बिहार में कृषि आधारित उद्योगों का अच्छा खासा स्कोप है, क्योंकि जूट का अच्छा उत्पादन है और खाने के उत्पाद का भी अच्छा उत्पादन है। तो बिहार में इस प्रकार के उद्योगों का अच्छा चलन है या अच्छी क्षमता है। उन्नीसवें क्वेश्चन पे आते हैं, बिहार में किस प्रकार के उद्योगों की प्रत्याशा एवं संभावनाएं हैं? दोस्तों आप देखिए बिहार में आप, आप देखिए जूट की हमने अभी बात की, मखाना, फल, लीची, चाहे वो जौ हो, चाहे गेहूं हो, चाहे वो चावल हो, इन सभी उत्पादों में भारत का स्थान अग्रणी है। हमने पिछले वीडियो में ये भी किया था कि कैसे बिहार को अलग-अलग वर्षों में कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया कि किस प्रकार से गेहूं है, जौ है, उसके उत्पादन, उसकी उत्पादकता में भारत ने अच्छा काम किया। तो यहां पर भारत के अंदर अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार में यदि किसी उद्योग की सबसे अधिक संभावनाएं हैं तो दोस्तों वो है कृषि आधारित उद्योग। दोस्तों आप देखिए कि तेल शोधनागार की अवधारणाएं या उसकी प्रत्याशा बहुत ज्यादा नहीं है। वन आधारित उद्योग, दोस्तों वन जो संरक्षण है उस पर अधिक ध्यान देंगे। वन के उद्योगों का थोड़ा सा पतन देखने को पूरे भारत में ही मिल रहा है, बिहार ही नहीं पूरे भारत में ही वन आधारित उद्योगों की समस्या है। अगर स्कोप है तो वो है कृषि और खाद्य आधारित उद्योगों की। तो यहां पे हमारा उत्तर क्या रहेगा? डी। दोस्तों खनन को लेकर भी काफी पर्यावरणीय मसले आते हैं। तो यदि हम बात करें सबसे अधिक संभावना किसकी है, देखिए इन सब की तो नहीं है, इसलिए ई तो गलत है। इन सब में सबसे बेहतरीन क्या है, सबसे उपयुक्त उत्तर क्या है? डी है, कृषि आधारित उद्योग की। चाहे वो आप देखिए हम रेशम की बात करें, हम कपड़े की बात करें, हम सूती कपड़े की बात करें, हम जूट की बात करें, मखाना हो, फल हो, सब्जी हो, खाद्यान्न हो, सरसों हो, तिलहन हो, इन सभी में भारत अग्रणी है। इसीलिए यहाँ पे उत्तर हमारा क्या होगा? डी।
दोस्तों अगला प्रश्न है पूरा। पूरा का पूरा नाम एक्चुअली है providing urban amenities to rural areas, मतलब ग्रामीण क्षेत्रों में नगरीय सुविधाएं प्रदान करना को पूरा कहा गया है। तो पूरा किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया दोस्तों? चौवनवे फिफ्टी फोर्थ इंडिपेंडेंस डे की स्पीच में उस समय के राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा पूरा की अवधारणा दी गई और कहा गया कि पलायन को यदि रोकना है तो हमें शहरी जो हमारी सुविधाएं हैं वो गांव को देनी पड़ेगी। यदि हम गांव तक नगरीय सुविधा दे पाएंगे तभी जाके हमारा समग्र एक संतुलित विकास हो पाएगा। तो उसको कहा गया है पूरा। दोस्तों अभी वर्तमान में आप देखिए जो रर्बन मिशन है वर्तमान सरकार के द्वारा, रर्बन मिशन, वो भी इसी पे आधारित है कि अर्बन क्षेत्रों की सुविधाओं को हम ग्रामीण क्षेत्रों तक लेके जाएं ताकि गांव के लोग शहर की ओर पलायन ना करें, गांव में खुशहाली आए और जो क्षेत्रीय असमानता है उसे हम कम कर सके। तो यहां पर हमारा उत्तर क्या रहेगा? एपीजे अब्दुल कलाम द्वारा पूरा की अवधारणा दी गई। अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? दोस्तों वर्तमान की अगर हम बात करें तो उर्जित पटेल 2016 के समय गवर्नर थे, जो अब नहीं है। उनसे पहले रघुराम राजन थे और ये ऑफ कोर्स अभी गवर्नर नहीं है, ये पहले भी नहीं थे। तो यहां पर ऐसा कोई नहीं है जो हमारे प्रश्न का सही उत्तर हो, तो यहां पर ई उत्तर हमारा सही है। वर्तमान में शक्तिकांता दास जी हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कृषि में उत्पादकता बढ़ाने का एक रास्ता है? दोस्तों आप देखिए, सिंचाई यदि कुशल होगी उत्पादकता बढ़ेगी, बीज गुणवत्ता वाले होंगे उत्पादकता बढ़ेगी, कीटनाशक के उपयोग से कीट मरेंगे तो उत्पादकता बढ़ेगी, और अच्छे उर्वरक होंगे तो उत्पादकता बढ़ेगी। इसका मतलब इन सभी से उत्पादकता बढ़ेगी। इसका मतलब यहां पर ये चारों रास्ते हैं उत्पादकता के, इसका मतलब इसमें से एक से अधिक सही है। तो हमारा उत्तर क्या होगा? ई, बीज, खाद, सिंचाई, इन सभी से कृषि में उत्पादकता बढ़ती है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा एक 20वीं शताब्दी के 60वें दशक के अंतिम दौर की हरित क्रांति की प्रकृति का सबसे उचित वर्णन करता है? दोस्तों आप देखिए, उन्नीस सौ के करीब भारत में खाद्य सुरक्षा के लिए, खाद्यान्नों के अधिक उत्पादन उत्पादकता के लिए हरित क्रांति को हमने शुरू किया। पंजाब से, हरियाणा से, उत्तर, उत्तरी और उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश से। हरित क्रांति का उद्देश्य क्या था? भारत को खाद्य में आत्मनिर्भर करना। कैसे करेंगे आप? उस समय जो मॉडल था वो ये था कि अच्छे बीज हो, नाइट्रोजन के उर्वरक हो और सिंचाई की व्यवस्था हो, तकनीक हो। तो हरित क्रांति का पूरा का पूरा जो अस्तित्व है वो इस प्रकार से हुआ कि अच्छे बीज, उर्वरक और तकनीक के माध्यम से कृषि की उत्पादकता, उत्पादन को बढ़ाया जाए। दोस्तों 1980 आते आते भारत ने खाद्यान्नों में आत्मनिर्भरता प्राप्त कर ली थी। आप यहां देखें, इस प्रश्न का उत्तर हमारा डी है। अगर हम बाकी कथन को भी देखें दोस्तों, हरी सब्जियों का अत्यधिक उत्पादन हरित क्रांति का उद्देश्य नहीं था। हरित क्रांति का उद्देश्य था खाद्यान्नों में आत्मनिर्भरता, भारत की भूखमरी को समाप्त करना। इसीलिए पहला कथन गलत हो गया। गहन कृषि जिला कार्यक्रम, दोस्तों जो ये प्रोग्राम है ये हरित क्रांति से पूर्व लिया गया था, ताकि जिस क्षेत्र में उत्पादन नहीं है उस क्षेत्र में भारी निवेश करके उत्पादन किया जाए। तो ये जो कार्यक्रम है हरित क्रांति से पूर्व लिया गया था। अगर हम तीसरे की बात करें, उच्च उपज किस्म कार्यक्रम, आप देखिए उच्च उपज किस्म कार्यक्रम भी एक उद्देश्य है, किंतु हरित क्रांति का सबसे, हमारा प्रश्न क्या है, सबसे उचित वर्णन कौन करता है? सबसे अच्छा वर्णन करता है हरित क्रांति का कि जिस क्रांति में हमने जो बीज लिए अच्छे, उर्वरक का इस्तेमाल किया और पूर्ण रूप से सिंचाई उपलब्ध कराकर उत्पादकता को बढ़ाया, उत्पादन को बढ़ाया। और इसीलिए इस प्रश्न का उत्तर हमारा दोस्तों डी रहेगा, जो सबसे उचित वर्णन करता है किसका? हरित क्रांति का। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों। ये प्रश्न डिलीट हो चुका है, इस प्रश्न को हम डिस्कस नहीं करेंगे because इसमें कुछ विवाद देखने को मिला। हम आगे बढ़ेंगे और अगला प्रश्न हमारा है 2017-18 में बिहार राज्य कृषि में कार्यरत जनसंख्या का प्रतिशत क्या है? दोस्तों कृषि में बिहार की जनसंख्या का लगभग 76% जो भाग है वो निर्भर करता है। तो बिहार की अर्थव्यवस्था वैसे भी कृषि आधारित अर्थव्यवस्था कहेंगे आप, जहां पर जनसंख्या का एक अधिकांश भाग कृषि पर निर्भर करता है। भारत के लिए अगर हम भारत की बात करें दोस्तों, तो भारत के लिए यह आंकड़ा 49% है, जो लगभग 50 आप मान सकते हैं। बट बिहार में 76% पॉपुलेशन कृषि पे आश्रित है, इसीलिए यहाँ पर कोई भी विकल्प हमारा सही नहीं है। तो उत्तर क्या होगा? ई, इनमें से कोई भी सही उत्तर नहीं है।
अगले प्रश्न पे आते हैं। वर्ष 2016-17 के दौरान बिहार के आर्थिक विकास की दर क्या थी? दोस्तों 2016-17 में बिहार की अर्थव्यवस्था ने करीब 10.3% से ग्रोथ दिखाई। 2017-18 के दौरान बिहार की अर्थव्यवस्था में करीब 11.4% की ग्रोथ थी। 2018-19 के दौरान बिहार की अर्थव्यवस्था ने 9.3% की ग्रोथ दिखाई और 2019-20 में 10.5% की ग्रोथ दिखाई। दोस्तों यहां पर आप देखिए कि 16-17 के दौरान क्या ग्रेड थी, वो थी 10.3%। इसमें से कोई भी विकल्प सही नहीं है, इसीलिए हमारा उत्तर क्या है, ई रहेगा। पहली बात। दूसरी बात, ये डेटा मैंने इसलिए दिए ताकि आने वाले वर्षों में ये प्रश्न आ सकते हैं कि इनमें से या किसी और वर्ष में बिहार की जो जीएसडीपी है उसमें क्या ग्रोथ रेट रही, तो इसका उत्तर हमारा ई रहेगा। अगला प्रश्न है, वह देश जो विश्व में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक, दोस्तों चीन रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक है, सबसे बड़ा निर्यातक है। प्राचीन काल में रेशम मार्ग सिल्क रूट प्रसिद्ध था क्योंकि चीन और यूरोप के बीच में रेशम का बहुत बड़ा व्यापार होता था। तो चीन उस समय से, प्राचीन काल से रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक रहा है, जिसके कारण जो रेशम मार्ग है, सिल्क रूट है, वो प्रसिद्ध था, जो चीन को यूरोप से जोड़ता है। और वर्तमान में चीन उसी रेशम मार्ग को दोबारा से पुनर्जीवित करने के लिए भारी भरकम निवेश करके एक नया सिल्क रूट का विकास कर रहा है, जो भारत की सुरक्षा के लिए खतरा है। तो यहां पर दोस्तों इसका उत्तर है बी, चीन। और आज का दोस्तों हमारा अंतिम प्रश्न है कि निम्न खनिजों में से किस खनिज के उत्पादन में भारत विश्व में अग्रणी है? दोस्तों आप देखिए, माइका, माइका वो खनिज है जिसमें भारत की मोनोपोली है। विश्व में जितना भी माइका उत्पाद होता है उसका 60% अकेले भारत में होता है, और जितना भारत में होता है उसका 41% अकेले आंध्र प्रदेश में होता है। 41% इसका आंध्र प्रदेश में होता है। उसके बाद ये है राजस्थान, जहां पर 21% होता है। उसके बाद है उड़ीसा, जहां लगभग 20% होता है। दोस्तों ये तीन राज्य हैं। तो चादरी भ्रामक में, माइका में।
भारत की विश्व मोनोपोली है और विश्व के उत्पादन का इकसठ प्रतिशत या साठ प्रतिशत उत्पादन अकेला भारत में होता है, इसलिए इसका उत्तर हमारा ए है। माइका का दोस्तों इस्तेमाल दरअसल इलेक्ट्रिसिटी या इलेक्ट्रॉनिक्स के इक्विपमेंट में होता है, इसीलिए भारत में काफी स्कोप है इस चीज के उत्पादन का। दोस्तों ये थे हमारे इस सत्र के सभी प्रश्न। अगले वीडियो में हम बीपीएससी के पूर्व में आए अन्य वर्षों के प्रश्नों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू.